बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to Ummul Madaris Model School. Biology chapter number 1, Introduction to Biology. Today we will discuss the topic the level of organization. Chapter number 1 Introduction to Biology में आज हम जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है level of organization.
Level of organization. सबसे पहला लेवल आपके पास एटम आता है। एटम अ टाइनी पार्टिकल, सबसे छोटा पार्टिकल यूनिवर्स का, इससे छोटा पार्टिकल पूरी यूनिवर्स में कोई नहीं है। इससे लेकर molecule, organelle, cell, tissues, organ, organ system, एक पूरा ऑर्गेनिज्म किस तरीके से बनता है इसको हम डिस्कस करेंगे। एक पूरा जानदार कैसे बनता है इसको हम डिस्कस करेंगे अपने आज के टॉपिक में। और वो ऑर्गेनिज्म जब पूरा बन जाता है उससे पॉपुलेशन कैसे बनती है, कम्युनिटी क्या होता है, इकोसिस्टम क्या होता है, बायोस्फीयर क्या होते हैं, ये हम देखेंगे कि एक ऑर्गेनिज्म, एक जानदार, एक लिविंग थिंग, एक प्लांट या एनिमल अपने सिस्टम को, अपने इन्वायरमेंट को, अपने माहौल को किस तरीके से यूज़ कर सकता है बनने के बाद, उसके बनने से पहले का अमल, वो बनता कैसे है और बनने के बाद। Start sub atomic and atomic level. The first level is sub, sub atomic and atomic level. हमारा आज का सबसे पहला आपका जो लेवल है वो कौन-कौन सा है? Sub atomic and atomic level. सबसे टाइनी पार्टिकल यूनिवर्स का एटम कहलाता है, एटम, ठीक है। और आपको ये पता है कि पूरी यूनिवर्स जो है वो या, अ, मतलब चीज़ें जो है वो किससे बनी हुई हैं? मैटर से। All types of matter. Matter किसे कहते हैं? मादे को। मैटर किसे कहते हैं? मादे को, ठीक है। मादा किससे बना हुआ है? एलिमेंट और एटम से। मादा किससे बना हुआ है? एलिमेंट और एटम से। अब what is matter? Things that has mass and occupies space. वो शय जो मैस वज़न रखती है और जगह घेरती है। हर वो चीज़ जो वज़न रखती है और जगह घेरती है वो मैटर कहलाती है। एलिमेंट से, और एलिमेंट्स किससे मिलकर बने हैं? एटम से। तमाम मैटर मादा एलिमेंट से बना है और एलिमेंट्स किससे मिलकर बना है? एटम से। अब हम देखते हैं कि एटम, एटम क्या होता है? A tiny particles which can not divide further. एक छोटा सा पार्टिकल, एक छोटा सा ज़र्रा जो मज़ीद डिवाइड नहीं हो सकता, ठीक है। मैटर है, मैटर आपसे मिलकर बनता है, मैटर एलिमेंट से, एलिमेंट बनता है एटम से, एटम ए और टम, ए मीन्स नॉट और टम मीन्स कट।
बायो में साइंटिफिकली अगर किसी भी टर्मिनोलॉजीज़ के साथ, टर्म्स के साथ अगर हम ए लगा देते हैं तो it's mean not. Atom term के साथ हमने ए लगाया है, इट्स मीन नॉट. जैसे आप लोगों को पता होगा कि रिप्रोडक्शन की भी दो टाइप्स होती हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। अब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जिसमें गैमेट्स इन्वॉल्व होते हैं और एसेक्सुअल, अब ए लग गया है, it's mean gametes are not not involve, उसमें गैमेट्स इन्वॉल्व नहीं होते। इतना छोटा होता है कि इसको हम मज़ीद कट नहीं कर सकते। अब इसके सब Atomic पार्टिकल देखते हैं हम। एक एटम के सब Atomic particles तीन होते हैं, तीन फंडामेंटल पार्टिकल्स होते हैं, तीन इसके सब Atomic particles होते हैं जिनसे मिलकर एटम बनता है। वो कौन कौन से हैं? प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन। ये एक आपको एटम की फिगर दिखाया गया है, एक एटम की डायग्राम है, ठीक है। Nucleus के अंदर ये nucleus है, इसके अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन मौजूद हैं, इसके अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन मौजूद हैं। अब उसके यहाँ पर आप देख रहे हो कि इस nucleus के इर्द गिर्द ये ग्रीन ग्रीन कलर के कुछ डॉट से हैं, वो इन शेल के अंदर, मिदार के अंदर, इन ऑर्बिट के अंदर रिवॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। उन्हें क्या कहा जाता है? Electrons. उन्हें क्या कहा जाता है? Electrons. ये electrons nucleus के बाहर होते हैं, nucleus के अंदर प्रोटॉन मौजूद है और न्यूट्रॉन मौजूद है, जबकि जो nucleus से बाहर ये जो ऑर्बिट्स हैं इनके अंदर इलेक्ट्रॉन मूव्स कर रहे होते हैं। तो ये तीन पार्टिकल्स हैं जो मिलकर एटम बनाते हैं और इन तीन पार्टिकल्स को हम क्या कहते हैं? Subatomic particles. क्या कहा जाता है बच्चों? Subatomic particles. ये तीन पार्टिकल्स जो हैं वो मिलकर एक एटम को बनाते हैं। The most stable subatomic particles are electrons, protons and neutrons. Out of 92 kinds of elements that are occur in nature, 16 are called bioelements. अब ये Atoms आपस में मिलकर एलिमेंट्स बनाते हैं। Atoms जब कंबाइन होते हैं मिलकर आपस में क्या बनाते हैं? बायो एलिमेंट्स, ठीक है। अब नेचर में जो है अगर हम देखें तो ये 92 हैं। नेचर में ये कितने हैं? 92। इन 92 में से 16 एलिमेंट्स ऐसे हैं जिन्हें हम बायो एलिमेंट्स कहते हैं। 92 नेचर में है, कुदरत में 92 आपके पास जो हैं वो एलिमेंट्स मौजूद हैं। उन 92 में से 16 ऐसे हैं जो बायो एलिमेंट्स कहलाते हैं। बायो एलिमेंट्स यानी ज़िंदगी का हिस्सा, जो इंसानी जिस्म में, जो जानवरों के जिस्म में, जो उनके एक सेल का हिस्सा होते हैं, हमारी जिस्मानी साख्त में, हमारे जिस्मानी स्ट्रक्चर में जो एलिमेंट्स मौजूद होते हैं उनको बायो एलिमेंट्स कहा जाता है। जो एलिमेंट्स मौजूद होते हैं उनको क्या कहा जाता है? बायो एलिमेंट्स, ठीक है। और ये 16 एलिमेंट्स होते हैं जिनको हम बायो एलिमेंट्स कहला कहते हैं, और उनमें से ये छः एलिमेंट्स मेजर एलिमेंट, हम एक पाई चार्ट के थ्रू इसको देख लेते हैं। आपको ये पिंक कलर में सबसे ज़्यादा हिस्सा नज़र आ रहा है, ये ऑक्सीजन है जो 65% कवर करता है। ये नज़र आ रहा है ना, ये ऑर्गेनिज्म है आपका 65, यानी हमारे जिस्म का इतना ज़्यादा हिस्सा ये कवर कर रहा है। सबसे ज़्यादा हमारी बॉडी में ऑक्सीजन है, उसके बाद कार्बन मौजूद है, उसके बाद हाइड्रोजन मौजूद है, उसके बाद आपके पास नाइट्रोजन है, उसके बाद कैल्शियम है, फॉस्फोरस है और बाकी के हैं अदर वन परसेंट है। यानी ऑक्सीजन 65%, कार्बन 18%, hydrogen 10%, nitrogen 3%, calcium 2%, phosphorus 1% और बाकी के 1%। तो ये पाई चार्ट के थ्रू आपको दिखाया गया है कि किन किन बायो एलिमेंट्स की आपकी बॉडी में कितने परसेंट ज़रूरत होती है। Thank you, take care and अल्लाह हाफिज़।